Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number five, which of the following numbers are perfect squares. तो इसमें से कौन से नंबर्स हैं जो perfect square हैं, ये आपको सॉल्व करना है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम पहले से स्टार्ट करते हैं 11। तो ये बताइए 11 जो है, 11 के जो फैक्टर्स होंगे हमें पता करना है कि perfect square कौन होगा, ठीक है। तो मतलब कि इन सभी नंबर्स का हमें फैक्टराइजेशन करना पड़ेगा, प्राइम फैक्टराइजेशन। अब देखना पड़ेगा कि प्राइम फैक्टर्स का पेयर बन रहा है कि नहीं। यदि पेयर नहीं बनेगा तो हम कहेंगे कि वो perfect square नहीं है। जैसे मान लीजिए 11 का देखना है, तो 11 का यदि हम करेंगे फैक्टराइजेशन तो 11 तो प्राइम नंबर खुद है, तो एक ही बार कटेगा 11 से, मतलब इसका पेयर नहीं बन पा रहा है। 11 का पेयर कहाँ बन रहा है, 11 तो एक ही बार आ रहा है, तो this is not a perfect square. तो हम 11 को मतलब यहाँ पर आंसर देंगे, ठीक है। 11 जो है क्या है, not a perfect square number है। नहीं, हमें लिखना है क्या, which the following are perfect squares. तो जो perfect square होगा उसको ही यहाँ पर लिखेंगे आंसर में, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं, ये नहीं है आपका। और अब देखते हैं 12 का, 12 के भी फैक्टर्स निकाल लेते हैं। तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री। अब यहाँ देखिए 12 जो है यहाँ पर 2 पेयर बन रहा है एक, लेकिन 3 का नहीं बन पा रहा, तो 12 is also not a perfect square number, ठीक है। तो इसका भी आंसर नहीं लिखेंगे यहाँ पर। अब हमारे पास है 16, 16 के यदि हम बनाएंगे तो टू एट जा सिक्सटीन होता है, टू फोर जा, टू टू जा एंड टू वन जा। यहाँ पर देखिए 2 का पेयर बन गया, यहाँ 2 का पेयर बन गया, मतलब कि 16 जो है एक perfect square number है। तो यह आपका आंसर में जो है पहला आएगा 16, दूसरा आएगा 50 जो है 32, 32 देखते हैं कि perfect square है या नहीं है। यदि हम इसको फैक्टराइज करेंगे तो मिलेगा टू सिक्सटीन जा, फिर 2 से ले जाएंगे 8, फिर टू फोर जा, टू टू जा, टू वन जा। यहाँ देखिए 2 का पेयर बन रहा है, इसका पेयर बन रहा है, यहाँ पे 2 जो पेयर नहीं बना, ठीक है। इसका मतलब 32 क्या है, perfect square नहीं है, तो इसको नहीं, आंसर में नहीं लिखेंगे। ओके, 50 चेक करते हैं। 50 के लिए क्या होगा, 5 से करेंगे तो फाइव वन जा जीरो, फिर 5 से करेंगे फाइव टू जा, फिर 2 से करेंगे टू वन जा। यहाँ देखिए 5 का पेयर बन गया लेकिन 2 का पेयर नहीं बना, इसलिए क्या है 50 क्या है, perfect square नहीं है, तो इसको यहाँ आंसर में नहीं लिखेंगे। 64, यदि आप चेक करेंगे 64 को तो ये एट एट जा 64 होता है, एट वन जा एट, मतलब देखिए 8 का पेयर बन गया, तो 8 का पेयर बन गया, तो this is perfect square, so 64 आपका आंसर हो गया। देखिए यहाँ पर मैं एट एट बनाया हूँ तो ये मत कंफ्यूज होएगा कि इसको मैं प्राइम फैक्टर्स तो नहीं किया था, तो कोई बात नहीं है। इसको यदि आप लिखेंगे इस तरीके से तो आपको मिलेगा ही 64 बार लिखेंगे, 8 को, 8 को कर लीजिए फैक्टराइज, तो two into two into two into इस 8 को लिखेंगे फिर से two into two into two, तो मिल ही गया ना। यहाँ पर देखिए यहाँ, यहाँ दो पेयर, दो पेयर, दो पेयर, तो ये बिल्कुल perfect square है। ओके, आगे बढ़ते हैं तो 64 आ गया आंसर। 79, 79 जो है प्राइम नंबर है, 79 का 79 से ही कटेगा, तो this is not a perfect square, तो यहाँ पर आंसर नहीं, नहीं होगा। ओके, तो ये भी नहीं हुआ। 81 देख लेते हैं, 81 जो है 9 से कट जाता है, बिल्कुल 9 9 जा 81 होता है, और ये 9 का देखिए पेयर बन गया, ठीक है। तो इसका मतलब कि this is 81 is a perfect square number, so we will write in answer. अब यहाँ पर 111 है तो 100 इतना है, ये जो है सॉरी यहाँ जो है ये 3 से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि इसको ऐड करने पर 1 1 1 3 हो जाएगा ना, 3 से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो 3 से कटाइए, यहाँ पर क्या मिलेगा, थ्री, थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, टू बजा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, और ये थर्टी सेवन जो है प्राइम नंबर है, तो 37 से एक ही बार में कटेगा। तो यहाँ पर देखिए किसी भी नंबर का पेयर नहीं बन पा रहा है, इसीलिए 111 क्या है, perfect square नहीं है, तो इसका आंसर में नहीं लिखेंगे। 121, 121 क्या है, perfect square है, क्योंकि 11 से कट जाएगा 11 बार में, और 11 में 11 आएगा, मतलब कि ये 121 आंसर में होगा। तो ये चार नंबर्स मिले हमें जो perfect squares हैं और सारे सारे नहीं है, मतलब कि 11 नहीं है, 12 नहीं है, ये 16 है आपका perfect square, ये 32 नहीं है, 50 भी नहीं है, ये 64 आपका perfect square number है, 79 नहीं है, 81 आपका perfect square number है, लेकिन 111 नहीं है और आपका जो 121 है वो perfect square number है। इस क्वेश्चन में इतना ही। यदि आपको अच्छा लगा सोल्यूशन तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Thank you so much for watching, bye.